जी, मेरा नाम गुरजीत कौर टाटर है जी। मैं Shahid Bhagat Singh की छोटी बहन बीबी प्रकाश कौर की बेटी हूँ और हम लोग होशियारपुर से आए हैं और जब से ये आंदोलन शुरू हुआ तभी से यहाँ Singhu Border पे हैं और यहाँ पर भी चक्कर लगाते रहते हैं।
मैम, जो आंदोलन चल रहा है, चौहत्तर दिन हो चुके हैं इस आंदोलन को, दो सौ से भी ज़्यादा किसान इसमें शहीद हो चुके हैं, लेकिन सरकार के कानों पर कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा। सरकार बिल्कुल भी किसानों से बात करने के लिए तैयार नहीं है। सरकार आ, किसानों की आ, जो सर, प्रधानमंत्री तो मन की बात करते हैं, लेकिन उसमें किसानों की बात कहीं होती नहीं है। तो आप इस इस चीज़ को कैसे देखते हैं आप?
नहीं, ये तो सरकार की गलती है ना, या हम लोगों की गलती समझ लीजिए जिन्होंने उनको उन पर विश्वास करके उनको देश का सारा कुछ सौंप दिया, प्रधान बना दिया और ये आशा की कि ये हमारे सभी तकलीफ़ों को देखेंगे। और ये तो बहुत ही गलत बात है एक प्रधान के लिए, देश देश के प्रधान के लिए कि वो इतने लोग मर रहे हैं और उनके लिए एक शब्द भी नहीं बोल रहे। वो वो Adani Ambani किसके पोता हुआ था उसके उसको बधाई देने जा सकते हैं और दूसरे देशों के में अफसोस कर सकते हैं, लेकिन अपने देशवासियों के लिए वो दो शब्द अफसोस के भी नहीं बोल सकते। ये गलत हो रहा है और उसके लिए उनकी कोई भी कोशिश नहीं है कि इसको जल्दी निपटाया जाए, लेकिन वो भूल रहे हैं। लोक शक्ति ही सबसे बड़ी शक्ति होती है। जब लोग सभी, अभी भी मैं सोचती हूँ भी जितना लंबा आंदोलन चलेगा, अभी बहुत लोग हैं जिनको समझ नहीं है इस आंदोलन की, वो Kisan Andolan नहीं समझते, लेकिन आने वाला टाइम जो है सभी समझ रहे हैं कि ये सभी की तकलीफ़ होगी। जो जो कानून बनाए हैं ये सभी के लिए मारू है, कोई भी सिवाय दो चार घरानों के किसी का भी फ़ायदा नहीं होने वाला। तो ये यही बात है कि प्रधानमंत्री को इसके लिए सोचना चाहिए कुछ ना कुछ।
मैडम, ऐसा ऐसा नहीं है कि कानून वापसी नहीं लिए गए हैं, पहले भी कानून सरकारों ने रद्द किए हैं, वापस लिए हैं, लेकिन ऐसा इन कानूनों में क्या है जो सरकार इन कानूनों को बिल्कुल वापसी लेने के लिए तैयार नहीं है?
पता नहीं, ये तो सरकार को पता होगा। <clears throat> कुछ सब ईमानदारी से नहीं बात करते। यो देखो ना, ये बना दिया कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे खेती करेंगे, उसको एक्सप्लेन लोग करते हैं, किसान करता है कि इसमें क्या नुकसान है क्या, और जो खुली मंडी कर दी है उसके लिए किसान बताता है कि हम लोग तो मर जाएंगे। वह आपके सामने एग्जांपल है दूसरी स्टेट से जहाँ पर
जमाखोरी को बहुत लाइसेंस दे दिया है सरकार ने।
को कितनी देर आप आप हम सभी जो लोग हैं सब हम इसको पाप मानते हैं कि कोई जमा करके चीज़ रख ले, एक भूखा मर रहा है दूसरे ने जमा करके रख लिया। ये तो शुरू से हमारे घरों में भी बात है। तो सरकार, पहले सरकारों ने उसको बताया भी ये कानून, और इन्होंने छूट दे दी, किस लिए दे दी? कौन कौन किसान है इतने पैसे वाला भी जो उसको इकट्ठा करके रख लेगा? ये Adani Ambani रखेंगे जिनके लिए स्टोर बना दिए। और हम लोगों को लेट पता लगता है बात का, पता नहीं चलता।
सरकार दो सालों से तैयारी कर रही थी, ये स्टोर पहले ही बनकर तैयार हो चुके थे, सरकार तो पहले से तैयारी कर रही थी।
दस साल से तैयारी हो रही है। उन्होंने अपने जो ज़मीन इसमें खरीदी है Haryana में और Punjab में जो फ्री में ही इनको मिली है और इनको सहूलतें भी बहुत दे रहे हैं। और ये आप बताइए कि सबसे दुनिया में अमीर बंदा है ना Adani Ambani, और चौथे नंबर पे है जो क्या, उसका कर्जा सरकार क्यों माफ़ कर रही है? और किसान का जो दो हज़ार भी कर्जा हो तो उसके उसको पकड़ के ले जाते हैं, उसको क्यों नहीं पकड़ सकते? उनका कर्जा माफ़ करने का क्या मतलब है? लोग क्या समझे सरकार को कि ये उन्हीं के लिए काम कर रहे हैं? किसी किसी देश का कोई भी एक काम बता दें जिसमें उन्होंने लोगों का भला किया।
आप Shahid Bhagat Singh के परिवार से आती हैं, आप उनकी भांजी हैं, उनके परिवार से आती हैं। Shahid Bhagat Singh का जो नाम है पूरे विश्व में, बल बल्कि भारत में तो बहुत सम्मान के साथ लिया जाता है। क्या सम, जो भगत सिंह के आदर्शों को इस सरकार पूरी तरह से कुचलने का काम कर रही है? भगत सिंह के जो भगत सिंह एक अच्छा भारत देखना चाहते थे, लेकिन क्या ये सरकार उस भारत के सपनों को कुचलना चाहती है?
बिल्कुल जी, कुचलना चाहती है, बिल्कुल। हर शहीद की, जो मैं Shahid Bhagat Singh की बात करूँ, जो भी जितने भी शहीद हुए हैं उनको सबको कुचलना चाहती है, उनकी सोच को कुचलना चाहती है, क्योंकि उनकी सोच किसी मतलब से नहीं थी, कोई सेल्फिश नहीं थे। उन्होंने लोगों के लिए काम किया, लोगों की आज़ादी के लिए काम किया, लोगों के हक के लिए काम किया। तो ये सरकार नहीं चाहती है कि लोग अपने हक के लिए मांगे, ऐसे खड़े हो जाए। तो वो शहीदों को तो कुचले के पीछे ही करेगी कि शहीद शहीदों को अपना हीरो बना के ये अपनी मांग रखते हैं, अपना हक मांगते हैं। तो इन इनकी तो यही।
आप आप Shahid Bhagat Singh के परिवार से संबंध रखती हैं तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दुख होता होगा कि सरकार किसानों को लेकर इस तरह के बिल लेकर आई है और किसान इतनी इतने दिनों से सड़कों पर बैठे हुए हैं, सरकार ने एक बार भी सब किसानों से ढंग से बात नहीं की और इन बिलों को वापसी लेने के लिए आश्वासन नहीं दिया। तो कहीं ना कहीं भगत सिंह की आत्मा को आज रोती होगी कहीं ना कहीं, अगर भगत सिंह की आत्मा ये सब देखती होगी तो।
बिल्कुल जी, जब मैं पहले दिन आई थी आपको बताऊँ, मेरे को रोना आ रहा था देख के भी जिन लोगों के लिए उन्होंने जानें दी, अपनी जवानी दी, और जिन जिनके लिए वो अपना आदर्श छोड़ के गए, वो लोग आज सड़कों पर आ गए, देश आज़ाद हो गया, क्या आज़ादी मिली इस लोगों को, इतने तकलीफ़ दे रहे हैं। तो होता है, दुख होता है, पर ये साथ में उन्होंने ये भी बता दिया कि अपने हक लेने के लिए लड़ना पड़ता है। सो हम इन लोगों के साथ हैं, अपने हक के लिए जो लोग लड़ रहे हैं हम उन्हीं के साथ हैं जी।
मैम आप बताइए, आप कैसे हैं और भगत सिंह के परिवार से आप आए हैं और सरकार के सामने क्या मांग रखना चाहते हैं, आप अपने बारे में बताइए।
ਮੈਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਖਾਰਾ ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਫਰੈਂਡ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਹਾਂ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ 'ਚ। ਆਪਣਾ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕੀ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਕੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਹੋਣ ਤਾਂ ਹੀ ਕਿਸਾਨ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਵੇਖੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਤਾਂ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਸ ਇਸੇ ਫਾਈਟ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਵੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਮੰਨਣ, ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਆਏ। ਇੰਨੀ ਸਰਦੀ 'ਚ ਇੰਨੀ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ। ਧੰਨਵਾਦ।
सर, आप बताइए कि जो सरकार जो कानूनों को लेकर पूरी तरह से अड़ियल रवैया अपना रही है, कहीं से भी नहीं लगता कि सरकार इन किसान कानून को वापस लेगी। किसान अपन बार बार सरकार से अपील कर रहा है, बार बार उसके आगे गुहार लगा रहा है कि भाई किसी इन कानूनों को वापस लीजिए, ये नस्लें बर्बाद करने वाले कानून हैं, बर्बाद कर देंगे भारत को। लेकिन ऐसा लगता है कि सरकार पर कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। आप इस बारे में क्या सोचते हैं?
<clears throat> देखिए, फ़र्क तो पड़ता है। ये तो लोकतांत्रिक सरकार है, राजातंत्र की नहीं है। राजातंत्र वालों को भी आज़ादी देनी पड़ी। राजातंत्र वालों को भी जो 1907 में सरदार अजीत सिंह भगत सिंह जी चाचा जी ने आंदोलन किया था किसानी का, उसमें भी उनको ये वापस लेने पड़े थे। तो ये समझ में नहीं आता कि ये कैसी बुद्धि के लोग हैं कि इनको लोकतंत्र की समझ नहीं, डेमोक्रेसी का मतलब नहीं समझ में आता। लोगों द्वारा है, अगर लोग जो चाहते हैं सरकार ने वो काम करना होता है। अगर इनको कोई नुकसान हो रहा है तो लोगों को बता दें, हम भी मान जाएंगे कि अगर ये एक्ट वापस ले लिया तो।
सर, पिछहत्तर दिन हो चुके हैं आंदोलन को, अब क्या रूपरेखा होने वाली है किसानों की? आप लोग क्या स्टैंड लेने वाले हैं? क्या इस आंदोलन की क्या रूपरेखा होगी, उसके बारे में बताइए।
ये जद्दोजहद है, शांति से ये आंदोलन चलेगा, इसको समाप्त नहीं होगा। जब से ये चला है आंदोलन उससे आप देख लीजिए, Punjab से चला था, रेल रोकी, उसके बाद ये Delhi में आ गए। Delhi में इन्होंने फोर्स यूज़ करने का कोशिश किया टिकैत साहब के ऊपर, उसका क्या रिएक्शन हुआ? टिकैत साहब के साथ यूपी का पूरा खड़ा और
क्या एक Kisan Andolan बहुत लंबा चलने वाला है?
बहुत लंबा चला, ये तो 24 तक चलेगा, 2024 की इलेक्शन तक ये चलेगा। लोगों ने मन बनाया।
आपको क्या लगता है सरकार और किसानों के बीच में कोई बात बनेगी या नहीं बनेगी?
बात यह है ना, जो अनपढ़ आदमी होता है उसका मूछ का सवाल होता है। ये लोग पढ़े हुए तो है नहीं, अन
नाक की लड़ाई मान के चल रही है सरकार।
क्योंकि ये गुंडागर्दी से आए हैं। इनका जो कल्चर है गुंडा को प्रमोट करने का है, इसलिए ये जो आंदोलन है शांतमयी चलता रहेगा और संघर्ष करेंगे, जिम्मेदार शांतमयी वाले हैं।